Amazing fact about helium. Fact number 1, helium का प्रतीक He और इसमें परमाणु संख्या 2 होती है। यह एक रासायनिक तत्व है। फैक्ट नंबर 2, हीलियम एक रंगहीन, बेस्वाद और गंधहीन गैस है। फैक्ट नंबर 3, हीलियम hydrogen के बाद ब्रह्मांड में दूसरा सबसे प्रचुर तत्व है और ब्रह्मांड में परमाणु के लगभग 25% हिस्सा भी है। फैक्ट नंबर 4, हीलियम रासायनिक तत्वों के एक समूह का हिस्सा है जिसे nobal Gas कहा जाता है। अन्य 5 जो स्वाभाविक रूप से होते हैं Neon, Argon, Krypton, Cenon और Radon है। फैक्ट नंबर 5, फ्रांसीसी और अंग्रेजी खगोलविदों Pierre Jansen और Norman Lockyer को संयुक्त रूप से 1868 में सूर्य ग्रहण के बाद सूर्य के प्रकाश के विश्लेषण के बाद ही हीलियम की खोज करने का श्रेय दिया जाता है। फैक्ट नंबर 6, संयुक्त राज्य America हीलियम का दुनिया का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता है। ज़्यादातर भंडार बड़े प्राकृतिक गैस क्षेत्रों में पाए जाते हैं। फैक्ट नंबर 7, क्योंकि हीलियम हवा की तुलना में हल्का होता है, उसका उपयोग आमतौर पर airship और गुब्बारों में भरने के लिए किया जाता है। चूंकि ये अन्य रसायनों के साथ जलता या प्रतिक्रिया नहीं करता, इस वजह से हीलियम का उपयोग करना अपेक्षाकृत सुरक्षित है। फैक्ट नंबर 8, जबकि hydrogen हीलियम की तुलना में 7% अधिक उछाल वाला है, लेकिन इसमें आग का जोखिम बहुत अधिक होता है। फैक्ट नंबर 9, helium gas का उपयोग उड़ने वाले गुब्बारों में किया जाता है। हीलियम के गुब्बारे कुछ दिनों बाद जमीन पर गिरते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हीलियम धीरे धीरे गुब्बारों से लीक हो जाता है। फैक्ट नंबर 10, हीलियम तरल और यहाँ तक कि ठोस अवस्था में भी हो सकता है, लेकिन वह केवल पूर्ण रूप से शून्य के करीब तापमान पर ही पाए जा सकते हैं। फैक्ट नंबर 11, हीलियम की खोज सबसे पहले सूर्य पर की गई थी। फैक्ट नंबर 12, तारों के अंदर hydrogen के परमाणु नाभिकीय संकलन क्रिया द्वारा आपस में जोड़कर हीलियम का निर्माण करते हैं। इस दौरान बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा निकलती है जो तारों की ऊर्जा का स्रोत है। फैक्ट नंबर 13, हीलियम पृथ्वी की पपड़ी में पाए जाने वाले रेडियो एक्टिव तत्वों के क्षय से उत्पन्न होती है। फैक्ट नंबर 14, वायुमंडल में अल्प मात्रा में हीलियम पाई जाती है। यह हीलियम पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से बंधी नहीं होती और लगातार अंतरिक्ष में विलीन होती रहती है। फैक्ट नंबर 15, आवाज़ की गति helium Gas में सामान्य हवा की तुलना में 3 गुना अधिक होती है। दोस्तों अब जानते हैं हीलियम के गुणों के बारे में। नंबर 1, हीलियम hydrogen के बाद दूसरा सबसे हल्का तत्व है। नंबर 2, हीलियम रासायनिक रूप से निष्क्रिय गैस है। नंबर 3, हीलियम किसी भी अन्य गैस की तुलना में जल में सबसे कम घुलनशील है। नंबर 4, हीलियम सभी तत्वों में सबसे कम तापमान -268.93 डिग्री सेल्सियस पर तरल अवस्था में परिवर्तित होती है। नंबर 5, सामान्य दबाव पर हीलियम को ठोस अवस्था में परिवर्तित नहीं किया जा सकता, -273.15 डिग्री सेल्सियस तापमान पर भी नहीं। नंबर 6, हीलियम को ठोस अवस्था में परिवर्तित करने के लिए -273.15 डिग्री सेल्सियस के तापमान के अलावा 337.92 डिग्री PSI का दबाव रखा जाता है। नंबर 7, -271 डिग्री सेल्सियस पर हीलियम तरल अवस्था में ही रहता है, परंतु इस तापमान में इसमें कुछ विचित्र गुण आ जाते हैं। -271 डिग्री सेल्सियस से ऊपर के तापमान पर ही हीलियम को हीलियम कहा जाता है और इससे कम तापमान को हीलियम को helium 2 कहा जाता है।
नंबर 8, -271 डिग्री सेल्सियस पर हीलियम की विस्कोसिटी शून्य हो जाती है और एक सुपर फ्लूइड बन जाती है। सुपर फ्लूइड एक ऐसा गुण है जिसमें किसी भी पदार्थ को गतिमान किया जाए तो वह अनंत काल तक गतिमान रह सकता है। नंबर 9, -271 डिग्री सेल्सियस पर हीलियम की थर्मल कंडक्टिविटी लाखों गुना बढ़ जाती है। दोस्तों, आप जानते हैं कि हीलियम कहाँ कहाँ उपयोग किया जाता है। नंबर 1, हीलियम एक निष्क्रिय गैस है और ये रक्त में नहीं घुलती, इसलिए इसका उपयोग समुद्र में गोताखोरों के स्कूबा टैंक में ऑक्सीजन के साथ किया जाता है। हीलियम का उपयोग nitrogen के स्थान पर किया जाता है ताकि गोताखोरों को nitrogen नार्कोसिस नाम के लक्षणों से ग्रसित होने से बचाया जा सके। नंबर 2, हीलियम का उपयोग रॉकेट के तरल ईंधन वाले टैंकों को प्रेशराइज करने के लिए किया जाता है। नंबर 3, MRI scanning में superconductivity magnets को ठंडा रखने के लिए हीलियम का उपयोग किया जाता है। नंबर 4, हीलियम का उपयोग supersonic wind tunnel में किया जाता है। नंबर 5, हीलियम का उपयोग superconductivity का अध्ययन करने और superconductivity मैग्नेट बनाने में किया जाता है। नंबर 6, हीलियम का उपयोग arc welding के दौरान सुरक्षा गैस के रूप में किया जाता है। नंबर 7, आजकल हीलियम का उपयोग airship में भी किया जाने लगा है। नंबर 8, हीलियम का उपयोग पाइपलाइन में रिसाव चेक करने के लिए भी किया जाता है। दोस्तों, आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।